हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। तो कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखे। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ स्पेशल आपको बताने वाले, कुछ खास हम आपको बताने वाले जो कि बहुत ही खास है। देखिए, हनुमान जी के जन्मोत्सव पर कौन सी खुशखबरी आपको मिलने वाली है, आखिर क्या होने वाला है हनुमान जी के जन्मोत्सव पर, क्या कुछ स्पेशल होने वाला है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। देखिए स्क्रीन पर आपको दो लड्डुओं की थाली दिखाई दे रही होगी, एक में देखिए मोतीचूर के लड्डू है और दूसरे देखिए आपको राजगिरे के लड्डू जैसे दिखाई दे रहे होंगे। तो इन दोनों में से जो भी आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, जो लड्डू आपको पसंद आ रहे हो उसे चूज़ कर लीजिए। देखते हैं क्या लिखा है किस्मत में, क्या कह रहे हैं टेरो कार्ड और यूनिवर्स। फर्स्ट नंबर यानी कि मोतीचूर के लड्डू जिन्होंने भी चूज़ करे हैं उनके लिए देख लेते हैं क्या हो रहा है हनुमान जी के प्रकट उत्सव पर, हनुमान जी के जन्मोत्सव पर आखिर क्या कुछ खास आपके साथ होने वाला है। सबसे पहले तो हम आपको एक चीज़ बता दें दोस्तों, आपकी ज़िंदगी बहुत खास होने वाली है, बहुत उज्जवल होने वाली है और बहुत ही बेस्ट होने वाली है। जो भी हो रहा है आपकी ज़िंदगी में तो कहीं ना कहीं स्पेशल है, तो आपको इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना होगा। जो समय आपको फ़िलहाल मिलने वाला है वो पूरी तरह से स्वर्णिम अवसर है, यानी कि यूँ कह दिया जाए कि सोने पे सुहागे के बराबर ये समय रहेगा। अब इस समय का उपयोग आप कैसे करते हैं ये आपकी बुद्धि पर डिपेंड करता है, ठीक है। हनुमान जन्मोत्सव पर ढेरों सारी शुभकामनाएं आपको मिलने वाली है, बहुत सारी खुशखबरियां आपको मिलने वाली है, काफ़ी अच्छा समय आपके साथ क्रिएट हो रहा है। लेकिन उस समय को आप किस तरह से यूज़ करेंगे यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप पॉजिटिव थॉट रखेंगे, आपकी सोच अच्छी है, आप हमेशा अच्छा सोचते हैं सभी के लिए, तो जीवन में आप हमेशा अच्छा ही करेंगे। बाकी लाइफ आपकी बहुत अच्छी है, आप जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, मन आपका बहुत साफ़ है, दिल आपका बहुत साफ़ है, आप हमेशा सभी के लिए सोचते हैं, आप कभी भी खुद के लिए नहीं सोचते, आप जीवन में हमेशा सभी के लिए सोचते हो और हमेशा आगे बढ़ने की सोचते हैं। आपने लब-, कभी भी लाइफ में किसी को परेशान नहीं करा, ना ही कभी किसी को कोई दिक्कत दी है। आपने हमेशा सबकी मदद करने की कोशिश करी और ईश्वर के प्रति आपकी सच्ची श्रद्धा, आस्था, इसने हमेशा आपका साथ दिया है। ईश्वर भी पूरी तरह से आपके साथ है। आप जो भी ईश्वर से मनोकामना मांगेंगे फ़िलहाल वो आपकी ज़रूर पूरी होगी। जो भी मनोकामना आपको मांगनी है आप मांग सकते हो, चाहे तो हमारे कमेंट सेक्शन में भी हमारे से शेयर कर सकते हैं। हम ईश्वर से प्रे करेंगे कि आपकी वो मनोकामना जो सभी के हित में हो, सभी के जिससे भला हो, किसी का नुकसान ना हो, ऐसी मनोकामना आपकी जल्द पूरी हो। क्योंकि देखिए हमारी मनोकामना के पीछे कुछ उद्देश्य होते हैं, या तो हमारा सभी का भला होता है या कुछ लोग ज्वेलसी के तौर पर भी अपनी मनोकामना पूरी करने की सोचते हैं या मनवाने की कोशिश करते हैं तो वो चीज़ें नहीं हो पाती, क्योंकि जिस मनोकामना से अगर किसी की बुरा चाहने की भी आपने कोशिश करी तो वो मनोकामना आपके जीवन में कभी पूरी नहीं होगी, ठीक है ना। तो जो भी आपकी इच्छा हो, जो भी आप सोच रहे हो, जो भी आप चाह रहे हो, बहुत जल्द वो पूरा हो और हमेशा आप जीवन में आगे बढ़े, कभी कोई टेंशन ना हो आपकी लाइफ में, इस बात का विशेष ध्यान रखें। हनुमान जन्मोत्सव पर जल्दी ही खुशखबरी आपको मिलने वाली है। आपके घर पे बहुत जल्दी ऐसा माहौल क्रिएट होने वाला जो पूरी तरह से पॉजिटिव होगा और जीवन में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी। हनुमान जी हर वक्त आपके साथ हैं, हमेशा आप उनकी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। बस इतना ध्यान रखें कि जो आप कमा रहे हैं, जितना आप खर्च कर रहे हैं, उनमें आपको थोड़ा सा संतुलन रखना होगा। इस समय आपकी इनकम कम और व्यय ज़्यादा जैसी कंडीशन हमें दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत है और गुस्से और आवेश पर थोड़ा सा काबू रखें, थोड़ा सहज रहें। बीती पुरानी बातों से संबंधित कोई मुद्दा दोबारा उठ सकता है जिसकी वजह से तनाव के अतिरिक्त कुछ हासिल होने वाला नहीं है, ठीक है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। और क्या चल रहा है देखिए आपके जीवन में, क्या प्रॉब्लम्स तो नहीं है? अगर कुछ प्रॉब्लम्स है तो प्लीज़ आप हमारे साथ शेयर करें। अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप शेयर कर सकते हैं। किसी वजह से अगर तनाव है, कोई प्रॉब्लम चल रही, कुछ हासिल नहीं हो रहा, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, तो कुछ प्रॉब्लम अगर आपकी लाइफ में चल रही है तो आप कुछ मत करिए। एक छोटा सा उपाय मैं आपको बता रही हूँ, ये उपाय आप ज़रूर करिएगा। इससे आपकी ज़िंदगी में एवरीथिंग, जैसी भी प्रॉब्लम है सब कुछ सॉल्व हो जाएगी। कुछ नहीं करना आपको। चार मुखी दीपक आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो आप गूगल पे एक बार सर्च कर लीजिएगा। चौमुखी दीपक होता है जिसके चार मुँह होते हैं, वो दीपक सरसों के तेल का हनुमान जी के मंदिर में या तो मंगलवार को या शनिवार को, जैसा भी आपको उचित लगे, आप संध्या के समय प्रदोष काल यानी कि शाम को सात बजे के बाद वो दीपक हनुमान जी के मंदिर में लगाएं। वहाँ बैठ कर के ओम अंजनी सुतय नमः का मंत्र का जाप ग्यारह इक्कीस बार करें, जैसा आपको उचित लगे, ग्यारह या इक्कीस बार, लेकिन जैसे भी करें दिल से करें। और जो भी अपनी मनोकामना हो वहाँ मंदिर के किसी भी दरवाजे पर या जहाँ पर भी आप लच्छा बांध सके मंदिर के आसपास, वहाँ बांध दीजिए लाल धागा। बहुत जल्द पांचवें दीपक से पहले आपकी वो मनोकामना पूर्ण होगी। अगर आपके दिल में सच्ची श्रद्धा है, सच्ची आस्था है तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। और कमेंट सेक्शन में जय श्री राम जरूर लिखें। चलिए अब सेकंड नंबर की बात कर लेते हैं। जिन्होंने भी सेकंड नंबर यानी कि राजगिरे के लड्डू जिन्होंने चूज़ करे हैं, तो उनके लिए हम यही कहना चाहेंगे, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि जो भी आपकी लाइफ में अगर प्रॉब्लम चल रही है, कुछ टेंशन चल रही है, सेकंड नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है राजगिरे के लड्डू वाला, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बाकी हनुमान जी के जन्मोत्सव पर बहुत जल्दी आपकी कोई विश पूरी होने वाली, कोई इच्छा पूरी होने वाली जो काफ़ी टाइम से आप सोच रहे थे कि पूरी हो जाए पर नहीं हो पा रही थी, वो अब पूरी होने वाली है। इसके साथ ही देखिए आपको थोड़ा पॉजिटिव रहना है, एक्टिव रहना है, आप अपनी दिनचर्या को अच्छे से व्यवस्थित कर पाएंगे। और इसी के साथ आय की स्थिति आपकी बहुत अच्छी होती हुई दिखाई दे रही है। थोड़ा सा आप खर्चों पर कंट्रोल करें। कोई भी बड़ा निवेश करने से पहले उससे संबंधित पहलुओं पर अच्छी तरह से विचार विमर्श करें। किसी नज़दीकी मित्र से संबंध खराब होने की स्थिति हमें दिखाई दे रही है। व्यवसाय में बहुत अधिक मेहनत और समय आपको देना पड़ेगा जो कि बहुत ज़रूरी है। और आप समय नहीं दे पा रहे हैं तो कार्यप्रणाली बेहतर कैसी होगी। थोड़ा सा दायरा जनसंपर्क का बढ़ाना है, कार्य भी आपको व्यवस्थित करना है। इतना ध्यान रखना है किसी मित्र की नेगेटिविटी की वजह से आप परेशान हो सकते हैं, तो ऐसे फ्रेंड्स जो आपको नेगेटिव फील करवा रहे हैं या जो नेगेटिव बातें कर रहे हैं, जो आपको कॉन्फिडेंस लेवल डाउन कर रहे हैं, ऐसे लोगों से आपको दूरी बना करके रखनी है, ठीक है, ताकि आपकी जो आदतें हैं वो नेगेटिव ना हो, आपकी बातें नेगेटिव ना हो, आपकी सोच नेगेटिव ना हो। क्योंकि देखिए हमारा जो भाग्य होता है वो हमारी सोच पर ही डिपेंड करता है। अगर हमारी सोच पॉजिटिव है तो सबसे पहले तो हमें हमारी सोच को बदलना होगा। जैसे ही हम हमारी सोच में परिवर्तन करते हैं दोस्तों, जैसे ही हम पॉजिटिव सोचने लगते हैं, ऑटोमेटिक हमारे जो शब्द होते हैं, जो हमारे मुख से जो शब्द निकलते हैं वो ऑटोमेटिक पॉजिटिव होते जाते हैं। और जैसे ही हम पॉजिटिव बोलते हैं हमारे कर्मों में सकारात्मकता आने लग जाती है। और कर्म अगर सकारात्मक हो गए तो दोस्तों आपका भाग्य ऑटोमेटिक पॉजिटिव हो जाएगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आप पॉजिटिव होकर के देखिए, किसी से भी, किसी की भी प्रति गलत भावना नहीं रखना, किसी के लिए गलत सोच नहीं रखना, किसी के लिए परेशान नहीं होना, किसी के लिए घबराना नहीं, किसी के लिए टेंशन नहीं लेना, बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है। और इतना ध्यान रखना कि ईश्वर का भरोसा कभी टूटे ना आपके प्रति, क्योंकि बहुत उम्मीद है आपको भी ईश्वर से, तो कहीं ना कहीं आप हमेशा पॉजिटिव वर्क करें, नेगेटिव लाइन पर आप ना जाएं, गलत लाइन पर आप ना जाएं, ईमानदारी से कार्य करें और हमेशा ईमानदार रहें, ठीक है। आपका समय का सदुपयोग करना आपकी कार्यक्षमता पर निर्भर करता है। फिलहाल जो समय मिल रहा है, अगर इस समय का सही तरीके से आपने यूज़ करा तो कहीं ना कहीं जीवन में बहुत जल्दी आप आगे बढ़ेंगे। इस समय अगर आप अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सारी चुनौतियाँ आपके सामने आएगी। समझदारी से प्रैक्टिकल होकर के कार्य करें, भविष्य की चिंता को छोड़ें, वर्तमान गतिविधियों पर ध्यान दें और ज़्यादा जिम्मेदारियों की वजह से थोड़ा तनाव रह सकता है। तो किसी भी असमंजस्य की स्थिति में अनुभवी से सलाह लेना आपके लिए बेहतर रहेगा। परिस्थितियों से घबराएं नहीं, समाधान ढूंढने की कोशिश करें। रिश्तों को सहज कर रखें, किसी भी तरह की बहस की स्थिति में ना पड़ें। ये समय शांतिपूर्ण तरीके से व्यतीत करने का है। अपनी ऊर्जा को सकारात्मक रूप से इस्तेमाल करें। कभी-कभी अति आत्मविश्वास होने की वजह से आप अपने बनते कामों को बिगाड़ सकते हैं। अपनी वाणी व आक्रामक स्वभाव पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें। ये शब्दों पर नियंत्रण रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, अन्यथा आप तालमेल नहीं बिठा पाएंगे समय के साथ और आप फिर परेशान रहेंगे, तनाव में रहेंगे। तो जितना हो सके अपने शब्दों का चयन थोड़ा सोच समझ कर करें और कोशिश करें कि जीवन में हमेशा कंसंट्रेशन वर्क पर रहें। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।